जहें दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फोटो सिंथेटिस कहां होता है प्रकास संसलेशड कहां होता है आप लोग जानते होंगे कि प्रकास संसलेशड पत्तियों में होता है लेकिन कैसे होता है कहां पर होता है पत्ति के किस भाग में होता है पत् इसके बाद हम लग उसके आंतरिक भाग की तरफ चलेंगे, तो आईये सरप्रतम हम पत्ती के बारे में जानते हैं, तो जो हमारा पत्ती होता है, वह स्टिम से जुड़ा होता है, जैसे माले जीजे या कैसे भी पादब का इस्टिम है, और इस्टिम से यहां पाद जुड़ा पेश्योल या पेडिकल यह क्या करता है पत्ति को ऊपर की तरग उठाए रखता है फिर पेश्योल या पेडिकल से जुड़ा होता है हमारा लीव यह हमारा पत्ती हो गया यह हमारा पत्ती हो गया यह हो गया पत्ती का नुखीला भाग इसे बोलते हैं एपिक्स इसे बोलते हैं Apex और यह पत्ती का बाहरी बाग जिसे बोलते हैं Margin इसे बोलते हैं Margin अमालज यह हो गया हमारा Esteem क्योंकि Esteem से ही जो होता है हमारा लेप चुड़ा रहता है और यह हमारा हो गया Paisol या Pedical Paisol या Pedical फिर इसके बाद यह हो गया हमारा वेन अब जो यह है मिड रिव इसका नाम है मिड रिव जो पत्ती में ऐसे एक जो पत्ती में ऐसे सीरिस रसना होती है इसे बोलते हैं मिड रिव और मिड रिव से ऐसे निकला रहता है वेन इसे बोलते हैं वेन तो यह हमारा क्या होगा यह होगा वेन अब वे से ऐसे ऐसे पुछ सरसना निकली रहते हैं ऐसे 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 तो इसे क्या बोलते हैं इसे बोलेंगे वेन लेट इसे बोलते हैं वेन लेट तो दोस्तों यही है हमारे पत्ती का भाग जिसके बारे में हम लोग जानने वाले थे पत्ती के मुक्ता इतने भाग होते हैं जहां से तो पत्त के बारे में जानेंगे आप हम प्ते Hm पहले तो यह आप जानें ज़ेए पत्त दो प्रकार का होता है न गैत तो हम लोग डाइकाट पत्ति के बारे में जानेंगे, तो जो फोटो सिंथेतिस के बारे में जानेंगे, उसमें हम लोग लेंगे डाइकाट लीफ, डाइकाट लीफ हम लोग लेंगे, तो आईए हम लोग डाइकाट लीफ में फोटो सिंथेतिस के बारे में जानते हैं, तो ज और यह पती है और यह पती कुछ इस प्रकार से है आप लोगों को दिखाने के लिए इसे बना गया यह पत्ती के देखे यह इसके नीचे वाला भाग जो पत्ती का नीचे वाला भाग है इसे बोलते हैं इसे बोलते हैं एबैक्जियल और इसके उपर वाला जो भाग होता है इसे बोलते हैं एडैक्जियल एडैक्जियल एक्सिस और इसे बोलते हैं एबैक्जियल एक्सिस तो पत्ती का ऐसे माली जे पत्ती है तो पत्ती के उपरी भाग को बोलेंगे एडेक्जियल एक्सिस और नीचले वाले भाग को बोलेंगे एडेक्जियल एक्सिस तो यहाँ पत्ती का भाग होता है अब यहां पर ऐसे लंबी वा एडेकजियल इस्तिति मतलब उपरी वाले इस्तिति ऐसे कुछ प्रकार के ऐसे कोशिकाय पाई जाती है इस प्रकार से इसका यह center हो गया तो यह जो कोशिकाएं होती है यह लंबी वब बहुकेंदरी होती है तथा यही कोशिकाएं जो होती है यह कोशिकाएं क्या करती है absorption of light मतलब प्रकास को असोसित करती है यही जो यह लंबी वब बहुकेंदरी कोशिकाएं होती है absorption of light प्रकास को associate करती है फिर इसके बाद यहाँ पर ऐसे कुछ गोल नूमा ऐसे कोशिकाय पाई जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं spongy cell इसे हम लोग बोलते हैं spongy cell और यह जो प्रकास को associate करती है इसे हम लोग बोलते हैं polycid cell polycid cell तो पत्ति के अंदर दो प्रकार के कोशिकाई पाई जाती है एक होता है पॉलिसेड एक होता है स्पंजी सेल जो पॉलिसेड होता है या प्रकास को एपजापसन करता है और जो स्पंजी सेल होता है या प्रकास को एपजापसन करके फूड को बनाने में मदद करता है तो आप लोग जानगे यह हूग यह हूग पॉलस उन्सी इन दोनों को मिला करके बोलते हैं कि इन दोनों可 मिला करके बोलते हैं मीजो फील कि मीज Basics so Far click तो यह पत्ती के आंतरिक भाग का चित्र है न पालिसेड एंड इस्पंजिस सिल को मिला करके बोलते हैं मीजो फिल अब मीजो फिल जो होता है इसका सरचना कुछ इस प्रकार से होता है अब मीजो फिल जो होता है जो हमारा मीजो फिल होता है अब इसका सरचना कुछ इस प्रकार से होता है माली जै मेजो फिल में क्या पाजाता है पॉलिस एड इस्पॉंजी सिल पाए जाता है तो आप मेजो फिल के अंदर क्या पाए जाता है आई यह हम लोग इसके बारे में जानते हैं तो जैसे माली यह कोई पत्ति का आंतरी भागन है तो यह जो मेजो फिल सिल है इसके अंदर का सरस्टना के बारे में जानेंगे तो इसके अंदर दो प्रकार की सरस्टना है पाई जाती है एक ऐसे वायक्यूल जैसे सरस्टना पाई जाती है जो मेजो फिल सिल का 90 से लेकर के 95% तक का भाग होती है और इसके अंदर ऐसे chloroplast पाय जाता है अब chloroplast के बारे में आप लोग जानते ही हमें जो पत्तिएओं में chloroplast पाय जाता है तो यह हो गया chloroplast पत्तियों में 90 से 95% तक का जो भाग होता है वा वैक्वियोल का होता है और 0 से लेकर के पांच परसेंट तक का जो भाग होता है वह होता है क्लोरोप्लास्ट का तो यह हो गया हमारा क्लोरोप्लास्ट तो यह भाग बीच वाला भाग क्या हो गया वैक्यूल हो गया वैक्यूल और यह क्या हो गया हमारा क्लोरोप्लास्ट यह हो गया हमारा क्लोरोप्लास्ट तो अब है हम लोग जानेंगे पति को खी चत्र जानेंगे हैं मालीं जैसे हैं पती के भाग के बारे में जानते हैं पहले हमने क्या जाना पत्ति के भाग के बारे में फिर मेजो फिल सिल के आंतरिक भाग में फिर अब हम लोग जानेगे क्लोरोप्लास्ट के आंतरिक भाग में तो माले जी जैसे हमारा प्लॉरॉप्लास्ट है इसका सरसन कुछ इस प्रकार सी होरी है मैं यह वो गया खोलॉप्लास्ट को अब्लॉरॉप्लास्ट में cossover पाए जाता है इसे क्या वोलते है यह जोduc DON TO US ऑ जो पत्ति के अंदर एक है आकेले सरसना पाई बनाते हैं मतलब ठेर सारे संख्या में होते हैं भी जी अध्य इसे यहां परोगे यहां अब यह ऐसे सिख्टे के जैसे सरस्टन बनाते हैं मतलब सारे ऐसे होते हैं है कि ऐसे कि कुछ इस प्रकार से इनके सरस्टन होती है तो यह वो गया थैले कॉइड आप धेर सारे थैले कॉइड को मिलाएंगे तो इसे बोलते हैं हम लोग ग्रेना इसे हम लोग बोलते हैं ग्रेना धेर सारे थैले कॉइड को जो मिलाएंगे तो इसे बोलते हैं हम लोग ग्रेना और एक को लेंगे तो इसे बोलते हैं थैले कॉइड तो इस प्रकार से यह ग्रेना हो गया अब इसके अंदर का जो भाग होता है जहाँ पर ग्रेना नहीं उपस्तित होता है जैसे ये वाला भाग इसे बोलते हैं इस ट्रोमा ये वाला जो भाग है न इतना सारा इसे क्या बोलते हैं इस ट्रोमा इसे बोलते हैं इस ट्रोमा और जो मारा ग्रेना होता है न यहां पर होता है लाइट रियक्षन यहां पर होता है लाइट रियक्षन मतलब प्रकाज की तो यह हो गया हमारे chloroplast के अंदर का सरस्णा और ये जो एक stroma, दो stroma, तिसरे stroma से एक इस प्रकार के सरस्णा के द्वारा जुड़े रहते हैं और जो हमारा qualify होता है na यह दो प्रकार के membrane में होता है एक होता है outer layer, एक होता है inner layer अग देखिए यही है हमारा precautions laser तो इसके बाहरी भाग को बोलेंगे outer layer और इसके आंतरिक वाले भाग को बोलेंगे inner layer inner layer तो यह हो गया chloroplast का भाग outer layer, inner layer, stoma and grena और एक सके जैसे सरस्णा को बोलते हैं थेले क्वाइड और lot of थेले क्वाइड को मिला कर बोलते हैं grena तो इस प्रकार से हमारे पत्ती का आंतरिक भाग होता है अब माले जे देसे प्रकास आया प्रकास आया तो यहाँ पर क्या है प्रकास को ग्रहण किया ग्रहण करने के पस्चाद मेजोफिल सिल में भेज देगा अब मेजोफिल सिल के अंदर क्या पाजाता है वैक्योल और क्लोरोप्लास्ट वैक्योल क्या करता है क्लोरोप्लास्ट का मदद करता है और क्लोरोप्लास्ट का करता है फोटो सिंथेटी प्रकास संसलेशड की क्रिया करता है और प्रकास संसलेशड की क्रिया के द्वारा या प्रकास संसलेशड और सूर के प्रकास में और जल के उपस्थिती में और कार्ब यहां पर फूड इस्तीद होता है, मतलब है, फूड इस्टोर जहां पर किया जाता है, उसे बोलते हैं recharge, भोजन बना ग्लूकोज के रोप में, अब ग्लूकोज के रोप में बना तो पति में बनाना, अब माली जिसे यो पत्ती है अब पत्ती के दौरा ऐसे ये शिर्या में उता हुआ जाएगा तो पत्ती के दौरा ये इस टीम में हुआ जाएगा अब इस टीम है तो किस फ़ूर सुप्रोज के रूपे ये लिखी देते हैं जो fat बंता है वह सुपर बंता है ग्लूकोज के कि रोप में फिर श्टार होता है इस टार्श के रूप में जिसे हम लोग मंड बोलते हैं यह फूट बनता है तो इस प्रकार से आप प्रकास आया और यहां पर जो यहां पार ग्रेन है इसके अंदर फूट बने गा पादव का बने के द्वारा ऐसे आस्थाना अंत्रड होगा किसके द्वारा ट्रांसफर होगा सुक्रोज के रूप में अब जहां पर जैसे अब हम लोग खाना खाते हैं ना तो हमारा जो बेली है जो हमारा पेटे यहां पर फूड इस्टोर होता है ठीक उसी प्रकार से पादब में भी कहें फूड इस्टोर होता होगा तो वहां पर जब इस्टोर होगा इस्टार्ज के रूप में होगा तो बस यहीं इतने सारे आज हमें पढ़ने थे पत्ती के बारे में फूटो सिंधेटिस की क्रिया कैसे होती है आप लोग जानगे यहां प्रकास आया फिर क्लोरोप्लास का अं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारण